Hello and welcome to Techinfo YT. तो इस वीडियो में हम क्रिएट करने वाले हैं एक एपीआई प्रोजेक्ट जिसमें हम यूज स्टेट, यूज इफेक्ट हुक का इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जेसन प्लेस होल्डर, तो ये एक वेबसाइट है जिसमें हमको फेक रेस्ट एपीआईज मिलती है जिनका हम यूज कर सकते हैं। तो हमको कोई भी रेस्ट एपीआईज क्रिएट करने की जरूरत नहीं पड़ती, डायरेक्टली हम इसकी रेस्ट एपीआईज का यूज कर सकते हैं और क्रड ऑपरेशन जो है परफॉर्म कर सकते हैं। तो नीचे अगर आप स्क्रॉल करेंगे तो देखिए यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस आपको मिल जाएंगे। रिसोर्सेज के अंदर post, comments, albums, photos, to dos. तो यहाँ से हम क्या करेंगे, यूजर और पोस्ट को जो है गेट करेंगे। तो इनिशियल टाइम पे हम क्या करेंगे, यूजर्स को गेट कर लेंगे और उसके बाद में फिर बटन क्लिक पे हम क्या करेंगे, पोस्ट को जो है गेट करेंगे। तो चलिए हम क्या करते हैं, सबसे पहले एक एप्लीकेशन क्रिएट कर लेते हैं। तो जहां पर भी आपको प्रोजेक्ट क्रिएट करना है उस पाथ को आप कमांड प्रॉम्प्ट या फिर जो है टर्मिनल में ओपन कर लीजिए और यहाँ पे हम क्या करेंगे, कमांड लिखेंगे npx create react app, उसके बाद में एप्लीकेशन का नाम। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ Posts Users App और एंटर प्रेस कर दूंगा। तो ये प्रोजेक्ट क्रिएट होना स्टार्ट हो जाएगा और सारी डिपेंडेंसीज जो है डाउनलोड और इंस्टॉल होने में चार से पाँच मिनट इसमें लग जाते हैं। तो वेट करते हैं इसके फिनिश होने का और जैसे ही फिनिश होता है तो हम क्या करेंगे, इसको विजुअल स्टूडियो कोड में ओपन करेंगे। साथ ही में आप क्या करें, इस रेस्ट एपीआई को जो है एक्सप्लोर करें। जैसे कि मैं पोस्ट पर क्लिक करता हूँ तो देखिए यहाँ पर इतने सारे पोस्ट हमको मिल जाते हैं जिनका हम यूज कर सकते हैं। तो कैसे यूज करेंगे, देखिए यहाँ पर जो यूआरएल है वो एपीआई है, इस एपीआई पे हिट कराना है तो ये रिस्पॉन्स हमको मिलेगा और इस रिस्पॉन्स को जो है हम गेट करेंगे और इसको एक्सट्रैक्ट करके हमारी एप्लीकेशन में जो है यूज करेंगे। अब इसके अंदर क्या क्या है, देखिए यूजर आईडी है, आईडी, टाइटल, बॉडी, तो ये सारी चीज़ों को आप जो है एक्सट्रैक्ट करके यूज़ कर सकते हैं, या फिर अगर आपको सिर्फ टाइटल यूज़ करना है तो टाइटल यूज़ कर सकते हैं, सिर्फ बॉडी यूज़ करना है तो बॉडी भी यूज़ कर सकते हैं। इसी तरीके से हमारे पास है comments, albums, photos, to dos. ये रहा यूज़र। यूज़र का ऑब्जेक्ट बड़ा है, इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें हैं, तो इसमें से हम क्या करेंगे, नेम और ईमेल उसका गेट कर लेंगे। आप चाहे तो फ़ोन नंबर भी कर सकते हैं, इसकी वेबसाइट, कंपनी या फिर एड्रेसेस, जितना भी इसके अंदर डेटा है सभी को आप जो है यूज़ कर सकते हैं। हम क्या करेंगे, छोटा मोटा डेटा इसमें यूज़ करेंगे, नेम, ईमेल और फ़ोन नंबर। इसको हम हमारी एप्लीकेशन के इनिशियल रन पे जो है शो करा देंगे। तो चलिए अभी इसके लिए डाउनलोड हो रहा है तो वेट करते हैं इसके फिनिश होने का, और जैसे ये डाउनलोड होता है तो इसको विजुअल स्टूडियो कोड में ओपन कर लेंगे। और यहाँ पे हमारी एप्लीकेशन जो है क्रिएट हो चुकी है। इसके अंदर हम स्विच हो जाएंगे तो आपको लिखना है सीडी, उसके बाद में एप्लीकेशन का नाम Posts Users डैश ऐप, और इसको हम जो है विजुअल स्टूडियो कोड में ओपन कर लेंगे। पहले सीएलएस कर लेता हूँ मैं, और यहाँ पे हम क्या करेंगे, लिखेंगे code space dot, automatically project हमारा विजुअल स्टूडियो कोड में ओपन हो जाएगा। साथ ही में इसको हम क्या करेंगे, रन करा देंगे। तो npm start की कमांड भी आपको लिख लेना है। तो जो भी आपका डिफॉल्ट ब्राउजर रहेगा उसमें लोकल होस्ट 3000 पर हमारी एप्लीकेशन जो है ऑटोमेटिकली स्टार्ट हो जाएंगी। अगर आपके केस में नहीं होती है तो आप मैनुअली क्या करें, लोकल होस्ट 3000 पोर्ट को जो है हिट कराएं तो आपकी एप्लीकेशन जो है रन हो जाएंगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑटोमेटिकली हमारे पास लोकल होस्ट 3000 जो है ओपन हो रहा है। मेरा डिफॉल्ट ब्राउजर फायरफॉक्स है, आपके केस में जो भी रहेगा उसमें ये ऑटोमेटिकली ओपन हो जाएंगी। और साथ ही में हम क्या करेंगे, गेट बूटस्ट्रैप पे जाएंगे, गेट बूटस्ट्रैप, और बूटस्ट्रैप को हमारी एप्लीकेशन में जो है ऐड कर देंगे। क्यों? क्योंकि हमको थोड़ा सा इसमें स्टाइलिंग भी चाहिए, इसीलिए हम बूटस्ट्रैप की लाइब्रेरी को जो है ऐड कर रहे हैं। तो देख सकते हैं आप, यहाँ से आपको जो है लिंक कॉपी कर लेना है। ये रही लिंक, सिर्फ सीएसएस के लिंक आप कॉपी करें, जावास्क्रिप्ट की ज़रूरत नहीं है अभी हमको। तो सीएसएस के लिंक को आप कॉपी कर लें और आपको जाना है पब्लिक के अंदर। पब्लिक के अंदर हमारे पास है index dot H T M L की मेन फाइल। इसके अंदर देखिए लिंक का ऑप्शन है, यहाँ पर बहुत सारे लिंक्स आपको मिल जाएंगे। इसको मैं क्लोज कर देता हूँ, ये कमेंट है, डिलीट कर दिया इसको। यहाँ पे इसको पेस्ट कर देंगे और यहाँ से मैं क्या करता हूँ, इस एप्लीकेशन का नाम चेंज कर देता हूँ। यहाँ पे इसका नाम रखेंगे यूजर पोस्ट ऐप, सेव कर लेते हैं इसको और डिफॉल्ट स्टाइलिंग को रिमूव कर देंगे। App dot C S S में जो भी कोड है इसको रिमूव कर लें, सेव। इसी तरीके से index dot C S S में जितना भी कोड है इसको रिमूव कर लें, सेव। ऐप डॉट जे एस में हेडर सेक्शन पूरा रिमूव कर लेंगे हम। और यहाँ पे हमको क्या करना है, इस क्लास नेम को रिमूव कर देना है और डिव के बदले हम क्या करेंगे, फ्रेगमेंट का सिंटैक्टिकल शुगर फॉर्म यूज करेंगे, यानी एम्प्टी ओपनिंग और क्लोजिंग टैग। इसके अंदर मैं क्या करता हूँ, एक डिव ले लेता हूँ कंटेनर के नाम से और एक एच वन में ऐड कर देता हूँ और एप्लीकेशन का नाम हम यहाँ पर दे देंगे Posts Users App और इसमें कुछ क्लास नेम ऐड कर देता हूँ मैं, जैसे कि टेक्स्ट सेंटर, टेक्स्ट सेंटर और टॉप से जो है सीएसएस और लोगो की फाइल को रिमूव कर देंगे, सेव। चेक कर लेंगे एप्लीकेशन को, ये रही एप्लीकेशन। तो देखिए हमारे पास कुछ इस तरीके से अभी लेआउट मिल रहा है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर सबसे पहले जो है यूजर्स को गेट करेंगे इनिशियल टाइम पे। अब इनिशियल टाइम पे गेट करेंगे तो उसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा, नेटवर्क रिक्वेस्ट कॉल करना पड़ेगा। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, एक और पैकेज को इंस्टॉल करेंगे। तो यहाँ से आप क्या करें, N P M J S को सर्च करें, N P M J S dot com. तो जितने भी पैकेजेस आपको चाहिए आप यहाँ से सर्च कर सकते हैं, जैसा कि आप नॉर्मली गूगल पे सर्च करते हैं। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, एक्सियोस का यूज़ करेंगे। एक्सियोस एक काफ़ी पॉपुलर पैकेज है जो रिएक्ट के साथ में ज़्यादातर यूज़ होता है। तो इसकी मदद से हम क्या करेंगे, नेटवर्क रिक्वेस्ट भेजेंगे, यानी रेस्ट एपीआई से हम इसमें डील करेंगे। तो इस पैकेज को आपको इंस्टॉल करना है। देखिए फर्स्ट आपको कमांड मिल जाएंगी और इसको क्या करें, आप इंटीग्रेटेड टर्मिनल का यूज़ करें, विजुअल स्टूडियो कोड का, न्यू टर्मिनल, मेक श्योर आप प्रोजेक्ट के अंदर हो, जैसा कि हमारे केस में है पोस्ट यूजर्स। तो यहाँ पे इसको पेस्ट कर ले, एंटर प्रेस करें तो ये पैकेज भी जो है इंस्टॉल हो जाएगा। और जैसे इंस्टॉल हो जाएगा आप इसको जो है पैकेज जेसन की फाइल में चेक कर सकते हैं। उसके अलावा आप क्या करें, इस पैकेज को एक्सप्लोर करें। देखिए काफ़ी पॉपुलर है, इसकी ऑफिशियल रिपोजिटरी, होम पेज सब कुछ आप यहाँ से विजिट कर सकते हैं और कैसे यूज़ करना है इसका सारा डॉक्यूमेंटेशन आपको यहाँ पर मिल जाएगा। सो मेक श्योर एक बार ज़रूर इसको चेक करें, नीचे स्क्रॉल करें, देखिए तो इसको बहुत सारे तरीके से आप जो है यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पर सिंपल वे बताऊंगा और इजी मेथड में हम क्या करेंगे, इस एपीआई को जो है टारगेट करेंगे जिसमें हमको सारे यूजर मिल रहे हैं। देखते हैं पैकेज इंस्टॉल हो चुका है, देखिए यहाँ पर इंस्टॉल हो चुका है और साथ ही में एक वल्नरेबिलिटी है, तो इसको फिक्स करने के लिए आपको लिखना है npm audit fix, इतना लिख के एंटर प्रेस कर दीजिए तो ये वल्नरेबिलिटी जो है फिक्स हो जाएंगी। तो ये भी एक से दो मिनट ले लेंगी। देखिए यहाँ पर इसका भी जो है पैकेजेस अपडेट होना स्टार्ट हो जाते हैं। तो जैसे ये स्टार्ट होंगे ऑटोमेटिकली क्या होगा, फिर हमारा एप्लीकेशन जो है ज़्यादा सिक्योर हो जाएगा। हालांकि इससे ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन कर लेंगे तो अच्छी बात है। तो यहाँ पर देखिए हमारे पैकेजेस अपडेट हो चुके हैं, अब कोई भी हमारे पास वल्नरेबिलिटी नहीं है। देखिए जीरो, इसको क्लोज कर देते हैं।
और यहाँ पे हम क्या करेंगे, टॉप पे जो है ना सबसे पहले इंपोर्ट कर देंगे रिएक्ट को, इंपोर्ट रिएक्ट फ्रॉम रिएक्ट, और साथ ही में हमको यूज स्टेट भी लगेगा, यूज स्टेट यानी एक वेरिएबल के अंदर इसको स्टोर कराएंगे, और साथ ही में यूज इफेक्ट हुक। तो ये लाइफ साइकिल मेथड है जिसमें हम क्या कर सकते हैं, इनिशियल टाइम पे स्टेट को फुलफिल करा सकते हैं। तो यहाँ पे मैं एक वेरिएबल बनाता हूँ कॉन्स्ट, और इसका नाम हम रखेंगे users, set users equal to use state, और इनिशियली इसको एम्प्टी स्ट्रिंग कर देंगे। अब इसके बाद में हमको क्या करना है, यहाँ पर इनिशियल टाइम पे जो है यूजर्स को गेट करना है। तो कैसे करेंगे, उसके लिए हमको एक फंक्शन क्रिएट करना पड़ेगा और उसको हम यूज इफेक्ट हुक में जो है कॉल कर देंगे। तो यहाँ पे मैं फंक्शन बना देता हूँ गेट यूजर्स, और एरो फंक्शन हम ले लेंगे const get users equal to arrow function, और इस एरो फंक्शन को हम कर देंगे एसिंक फंक्शन। आप चाहे तो देन चैन ब्लॉक भी यूज कर सकते हैं। सो एसिंक फंक्शन, इसके अंदर ट्राई कैच ब्लॉक का यूज करेंगे और कैच के अंदर कंसोल डॉट लॉग कर देंगे, यानी जो भी एरर आ रहा है उसको एज इट इज यहाँ पर प्रिंट करा देंगे। अब ट्राई के अंदर हमको क्या करना है, यहाँ पर एक्सियोस का यूज करना है, तो एक्सियोस को ऊपर इंपोर्ट कर लेंगे, इंपोर्ट एक्सियोस फ्रॉम एक्सियोस, और यहाँ पर हमको अवेट करना है। अवेट किस चीज़ का, यहाँ पर हम एक्सियोस की मदद से जो है रिक्वेस्ट भेजेंगे, एक्सियोस डॉट गेट और फिर यूआरएल, कौन सा यूआरएल, जेसन प्लेस होल्डर का यूआरएल हम यहाँ पे यूज करेंगे, कॉपी और यहाँ पर उसको पेस्ट कर देंगे। अब ये जो रिस्पॉन्स मिलेगा उसको हम क्या करेंगे, एक वेरिएबल के अंदर स्टोर कर देंगे, जैसे कि कॉन्स्ट रेस, तो रिस्पॉन्स के लिए हमने शॉर्टकट में रेस लिखा है। अब इस रिस्पॉन्स को हम क्या करेंगे, सबसे पहले जो है ना कंसोल डॉट लॉग कर देंगे, यानी कि हमको पता चले कि इसमें एक्चुअल हमारे पास रिस्पॉन्स आ रहा है, तो रेस कर देंगे। और इनिशियल टाइम पे इसको रन कराना है तो यूज इफेक्ट हुक को हम ऐड कर देंगे, यूज इफेक्ट, ये एक फंक्शन है और इस फंक्शन के अंदर हम मल्टीपल फंक्शंस जो है पास करा सकते हैं, साथ ही में डिपेंडेंसी भी हम पास करा सकते हैं। तो गेट यूजर फंक्शन को हम क्या करेंगे, यूज इफेक्ट हुक के अंदर जो है कॉल कर लेंगे। सेव कर लेते हैं इसको और चेक कर लेंगे। चलते हैं एप्लीकेशन पर, ये रही हमारी एप्लीकेशन, इंस्पेक्ट करेंगे कंसोल, तो देखिए ऑटोमेटिकली हमारे पास ऑब्जेक्ट आ चुका है। रिफ्रेश कर लेता हूँ मैं एक बार। इनिशियल टाइम पे हमारे पास ऑब्जेक्ट आ रहा है, यानी कि ये डेटा आ रहा है और इसके अंदर देखिए हमारे पास डेटा का और एक ऑब्जेक्ट है। तो आप चाहें तो इसको डायरेक्टली जो है गेट कर सकते हैं। कैसे, आपको लिखना है रिस्पॉन्स डॉट डेटा। चेक कर लेते हैं इसको एक बार और यहाँ पर इसको क्लियर कर लेंगे और रिफ्रेश कर लेते हैं एप्लीकेशन को। तो देखिए हमारे पास एरे ऑफ ऑब्जेक्ट आ रहा है। अब इसको हमको गेट करना है और हम क्या करेंगे, जो स्टेट हमने बनाया ना इससे फुलफिल करा देंगे। या फिर एक आप काम कर सकते हैं, रिस्पॉन्स के बदले डायरेक्टली जो है डेटा को डिस्ट्रक्चर कर सकते हैं। जैसे हम रिस्पॉन्स डॉट डेटा लिख रहे हैं तो उसके बदले हमने डायरेक्टली इसको डिस्ट्रक्चर कर दिया, यानी वैल्यूज को इसके अंदर से एक्सट्रैक्ट कर लिया। इस कंसोल डॉट लॉग में डायरेक्ट डेटा लिखेंगे और सेव करके एक बार टेस्ट कर लीजिए, ये काम करेगा। इसको क्लियर कर लेते हैं, रिफ्रेश कर लेंगे एप्लीकेशन को।
तो देखिए डायरेक्टली हमारे पास डेटा का ऑब्जेक्ट आ रहा है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर सेट कर देंगे। सेट किसको करना है हमको, यहाँ पर यूजर्स को सेट करना है। किससे, जो डेटा हमारे पास आ रहा है उससे फुलफिल करा देंगे। और इस कंसोल डॉट लॉग को मैं कमेंट आउट कर देता हूँ। अब हम क्या करेंगे, नीचे जो है इसको एक्सट्रैक्ट करेंगे। एक्सट्रैक्ट कैसे करेंगे, एक डिव ले लेता हूँ मैं कंटेनर की क्लास के साथ में, और इसके अंदर हम क्या करेंगे, मैप करेंगे यूजर्स को, क्योंकि हमारे पास मल्टीपल यूजर्स आ रहे थे इसीलिए हम इसको मैप करा रहे हैं। तो यहाँ पे आपको लिखना है यूजर्स डॉट मैप, और मैप मेथड हमको क्या करेगा, सिंगल यूजर फेच करा के देगा। तो इसको हम क्या कर सकते हैं, रिटर्न कर सकते हैं। तो रिटर्न डायरेक्टली करना है तो पैरेंथेसिस लिखेंगे, वरना अगर आपको ऑब्जेक्ट्स क्रिएट करना है तो फिर आप रिटर्न कीवर्ड लगा के करली ब्रेसेस यूज करेंगे। तो इसके अंदर हम क्या करेंगे, कार्ड का यूज कर लेंगे, कार्ड, और इस कार्ड के अंदर मैं पैराग्राफ टैग ले लेता हूँ, पी टैग, और इसके अंदर हम क्या करेंगे, यूजर को शो कराएंगे। So user dot name, user का नेम हम शो कराएंगे। अब ये सारे ऑब्जेक्ट कहाँ से आएंगे, देखिए इसका रिस्पॉन्स एक बार चेक कर लीजिए। यहाँ पे हमारे पास देखिए यूजर नेम है, ईमेल है और फिर फ़ोन नंबर है। ये सारी चीज़ें आप जो है यहाँ पर एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं करता हूँ यूज़र डॉट नेम, और कंडीशन यहाँ पर चेंज भी करेंगे हम, क्योंकि इनिशियली जो है यूजर्स को गेट होने में, यानी नेटवर्क रिक्वेस्ट जब जाएंगी तो उसको फेच होने में, एग्जीक्यूट होने में टाइम लगता है। तो यहाँ पे आपको एक और कंडीशन ऐड करना है, अगर हमारे पास यूजर है तभी जो है इसको मैप कराओ, यानी कि एंड की कंडीशन क्या है, जब ये ट्रू रहेगा तभी जो है नीचे की क्यूरी जो है एग्जीक्यूट होंगी। सेव कर लेते हैं और पहले शुरू जो है नेम देख लेंगे हमारे पास गेट होता है या नहीं। चलते हैं एप्लीकेशन पर, तो देखिए हमारे पास नेम सही से आ रहा है। इसी तरीके से बाकी की चीजें भी, और एक वार्निंग भी है अपने पास, each child in a list should have a unique key. तो यहाँ पर मैप मेथड को कीप ट्रैक करने के लिए यहाँ पर एक और प्रॉपर्टी ऐड करना पड़ती है की की, और की की प्रॉपर्टी जो है ना वो यूनिक होनी चाहिए। जैसे कि यूजर के अंदर जो आईडी की फील्ड है, अंडरस्कोर आईडी चेक कर सकते हैं आप। देखिए यहाँ पे जो आईडी की फील्ड है वो यूनिक है, जैसे कि उसका नेम हो सकता है सिमिलर हो, लेकिन आईडी जो है सबकी यूनिक है। तो इसकी मदद से आप क्या कर सकते हैं, इसको कीप ट्रैक कर सकते हैं। तो रिएक्ट को जो है इसको कीप ट्रैक करने के लिए जो है यहाँ पर एक यूनिक फील्ड लगती है, जैसे कि हमारे केस में अभी आईडी है और मोस्टली आईडी के बेस पे ही जो है यहाँ पर की को पास किया जाता है। जैसे कि चलते हैं एप्लीकेशन पर, अब यहाँ पे रिफ्रेश करेंगे तो वो वार्निंग रिमूव हो जाएंगी। देख सकते हैं आप, कोई भी वार्निंग हमारे पास नहीं है और इसका नेम आ रहा है। इसी तरीके से हमको क्या करना है, यहाँ पर इसका जो है ईमेल शो कराना है। तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ पी टैग अगेन, और उसके अंदर से जो है गेट कर लेंगे हम यूजर डॉट ईमेल, और इसी को कॉपी पेस्ट कर देंगे और नीचे फ़ोन भी ऐड कर देंगे। और इस डिव के अंदर मैं क्या करता हूँ, पैडिंग दे देता हूँ थ्री की। सेव चेक कर लेते हैं एक बार। तो देखिए कुछ इस तरीके से हमारे पास आ रहा है, और मार्जिन भी दे देता हूँ मैं थोड़ा सा, मार्जिन टॉप से टू का। सेव। तो देखिए कुछ इस तरीके से हमारे पास एप्लीकेशन आ रही है और ये सारा डेटा जो है इनिशियल टाइम पे लोड हो रहा है। इसी तरीके से आप जो है इसको बटन क्लिक पे भी रख सकते हैं। जैसे कि मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर एक बटन ऐड कर देता हूँ। यहाँ पे हम नॉर्मल एक बटन ऐड कर देंगे, बटन, और इसका नाम रख देंगे हम लोड पोस्ट।
तो इसमें क्या होगा, सारे पोस्ट जो है लोड होंगे। और हम क्या करेंगे, ये जो कंटेनर है ना, इसके अंदर जो है इसको डिवाइड कर देंगे दो कॉलम में। सो यहाँ पे मैं लिखता हूँ रो की क्लास, ग्रिड सिस्टम का हम यहाँ पर यूज करने वाले हैं, एक कॉल एम डी सिक्स कर देंगे, कॉल एम डी सिक्स, और इसके अंदर हम पोस्ट शो करा देंगे। और सेकंड वाले में क्या कराएंगे, जो हमारे पास यूजर है एज इट इज है अभी, तो उसको हम शो करा देंगे। सो इसको कॉपी पेस्ट कर लें। इस पोस्ट के बदले आपको क्या करना है, ये जो यूजर हम गेट कर रहे थे ना, इसको कट कर देंगे और सेकंड वाले में पेस्ट कर देंगे। सेव करके एक बार देख लेते हैं कैसा दिख रहा है। तो देखिए यहाँ पर पोस्ट है, अब लोड पोस्ट पे क्लिक करूंगा, पोस्ट जो है शो कराने हैं। अब इस बटन के ऊपर हम काम करेंगे, तो इसके अंदर हमको क्या करना है, इसको क्लास नेम दे देना है पहले तो क्लास नेम इसको कर देंगे B T N, B T N success, तो ये ग्रीन कलर में हो जाएगा। साथ ही में इसके ऑन क्लिक इवेंट पे हम काम करेंगे, ऑन क्लिक, और इसके अंदर एक फंक्शन क्रिएट कर देंगे हैंडल पोस्ट, और इस फंक्शन की मदद से हम क्या करेंगे, नेटवर्क रिक्वेस्ट भेजेंगे और सारे पोस्ट को जो है गेट करेंगे। चलते हैं टॉप पे, और यहाँ पर गेट यूजर था, अब नीचे हम क्या करेंगे, एक और फंक्शन बना देंगे गेट पोस्ट। सेम फंक्शन है, कुछ भी डिफरेंस नहीं रहेगा। आप इसको जो है कॉपी पेस्ट कर सकते हैं, कॉपी कर लें, पेस्ट, और इसका नाम चेंज कर दें आप गेट पोस्ट। ये भी एसिंक फंक्शन है, इसके अंदर भी हमको डेटा रिसीव रहेगा, बस यहाँ पर हमारा यूआरएल का एंड पॉइंट जो है चेंज हो जाएगा। और साथ ही में हमको स्टेट भी लगेंगी, तो यहाँ पर आप क्या करें, एक और स्टेट क्रिएट कर दें, const post set post equal to use state और इनिशियली एम्प्टी स्ट्रिंग। और इसका एपीआई आपको कॉपी करना है, कहाँ से, जेसन प्लेस होल्डर में से इसका एपीआई हम कॉपी कर लेंगे। देखिए ये रहा पोस्ट, पोस्ट पर आपको क्लिक करना है, यहाँ से इसका यूआरएल कॉपी कर लें और यहाँ से इसको चेंज कर देंगे पेस्ट, और यहाँ पर सेट यूजर के बदले सेट पोस्ट, और यहाँ पर हमारा फंक्शन बन चुका है। सेव कर लेते हैं इसको। अभी इसको हमको कॉल करना है, कहाँ पर कॉल करेंगे, देखिए हैंडल पोस्ट है ना, कॉपी, हमने इसका नाम दूसरा रख लिया, तो इसका नाम आपको रखना है हैंडल पोस्ट, सेव। अब इस सेट पोस्ट को हम क्या कराएंगे, डिस्प्ले कराएंगे। कैसे डिस्प्ले कराएंगे, पोस्ट के अंदर हमको क्या क्या मिल रहा है, देखिए यूजर आईडी, टाइटल, बॉडी, तो सेम चीज हमको मैप करना है। तो मैप के लिए भी आप क्या कर सकते हैं, सेम इसी को कॉपी पेस्ट कर लें, कॉपी, और यहाँ पर इसके बदले हम क्या करेंगे, पेस्ट कर देंगे। और हमारे पास अब यूजर्स के बदले क्या है, पोस्ट है, तो यहाँ पे आपको पोस्ट करना है। पोस्ट में से मैप करेंगे तो सिंगल पोस्ट हमको मिलेंगी, तो यहाँ पे आप लिखेंगे पोस्ट, और फिर यहाँ पर आप लिखेंगे पोस्ट डॉट आईडी, यानी पोस्ट की आईडी, जो भी डेटा हमको यहाँ पे मिल रहा है, देखिए आईडी, टाइटल, बॉडी, तो ये चीज आपको पास कराना है। और की के अंदर हम क्या कराएंगे, यूजर आईडी को पास करा देंगे, यूजर आईडी, और यूजर में से नहीं पोस्ट में से आएंगी, तो पोस्ट में से आपको जो इसको एक्सट्रैक्ट कर देना है। इसी तरीके से हम क्या करेंगे, यहाँ पर ईमेल को भी कट कर देंगे और यहाँ पर टाइटल को शो करा देंगे पोस्ट डॉट टाइटल, और नीचे में पोस्ट डॉट बॉडी। सेव कर लेते हैं इसको और चेक कर लेंगे। देखिए यहाँ पर यूजर आ रहा है ना, तो इसको भी कट कर ले। पहले शुरू हमको चेक करना था पोस्ट, अगर पोस्ट है तब क्या करो, पोस्ट में से जो है सिंगल पोस्ट को एक्सट्रैक्ट करो, और क्या-क्या चीजें उसमें से हमको चाहिए, जैसे कि पोस्ट की आईडी, टाइटल, बॉडी, तो ये सारी चीजें हम यहाँ पर पेस्ट करा रहे हैं। सेव कर लेते हैं इसको, चलते हैं एप्लीकेशन पर। ये रही एप्लीकेशन, और बटन में हमने टेक्स्ट नहीं लिखा कहाँ गया ये बटन है, और पोस्ट ऊपर कर दिया गलती से, तो इसको कट कर लेते हैं, पहले यहाँ से कट कर लेंगे और इस पोस्ट वाले में हमको पेस्ट करना था और ये बटन का टाइटल रहेगा लोड पोस्ट। सेव कर लेते हैं इसको, चलते हैं एप्लीकेशन पर। तो देखिए कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। अब अगर मैं इस लोड पोस्ट पर क्लिक करूंगा तो यहाँ पर सारे पोस्ट हमको शो होने चाहिए। क्लिक करता हूँ तो देखिए सारे के सारे पोस्ट हमारे पास आ रहे हैं। अब इसको कंफर्म कैसे करेंगे, जैसे कि मैं इसको रिफ्रेश कर लेता हूँ। आपको क्या करना है, इंस्पेक्ट करना है और यहाँ से आप नेटवर्क टैब को ओपन कर लें। अब जैसे इस पर क्लिक होगा तो यहाँ पे आपको पता चल जाएगा कि आपकी रिक्वेस्ट सही में सेंड हुई है। जैसे कि देखिए यहाँ पर क्लिक करता हूँ लोड पोस्ट, तो देखिए यहाँ पर हमारे पास एक नेटवर्क रिक्वेस्ट गई जिसका जो स्टेटस है 200 है, मेथड गेट है, इसका डोमेन शो करेगा। इसी तरीके से रिक्वेस्ट आप चेक कर सकते हैं और रिस्पॉन्स भी चेक कर सकते हैं। तो रिस्पॉन्स में हमारे पास ऑब्जेक्ट आ रहा है जिसको हम यहाँ पर गेट कर रहे हैं। सो आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा। तो इस प्रोजेक्ट में हमने use state, use effect, events, map और इनिशियल टाइम पे कैसे डेटा को लोड करा सकते हैं, ये सारी चीजें हमने देखी। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट प्रोजेक्ट में।